व्रत पर उत्सव अंक में श्री कृष्ण जन्माष्टमी, भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी। भाद्रपद कृष्ण अष्टमी की रात के 12 बजे मथुरा नगरी के कारागार में वसुदेव जी की पत्नी देवकी के गर्भ से षोडश कला संपन्न भगवान श्री कृष्ण का अवतार हुआ था। इस व्रत में सप्तमी सहित अष्टमी का ग्रहण निषिद्ध है। साधारणतः इस व्रत के विषय में दो मत हैं। समात लोग अर्धरात्रि का स्पर्श होने पर या रोहिणी नक्षत्र का योग होने पर सप्तमी सहित अष्टमी में भी उपवास करते हैं, किंतु वैष्णव लोग सप्तमी का किंचन मात्र स्पष्ट होने पर द्वितीय दिवस ही उपवास करते हैं। निम्बार्क संप्रदायी वैष्णव तो पूर्व दिन अर्धरात्रि से यदि कुछ पल भी सप्तमी अधिक हो तो भी अष्टमी को ना करके नवमी में ही उपवास करते हैं। शेष वैष्णव में उदय व्यापिनी अष्टमी एवं रोहिणी नक्षत्र को ही मान्यता एवं प्रधानता दी गई है। पूर्ण पुरुषोत्तम विश्वम्भर प्रभु का भाद्रपद मास के अंधकार में पक्ष कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को अर्धरात्रि के समय प्रादुर्भाव होना निराशा में आशा का संचार स्वरूप है। श्रीमद् भागवत में कहा गया है कि अर्धरात्रि के समय जबकि अज्ञान रूपी अंधकार का विनाश और ज्ञान रूपी चंद्रमा का उदय हो रहा था, उस समय देव रूपिणी देवकी के गर्भ से सबके अंतःकरण में विराजमान पूर्ण पुरुषोत्तम व्यापक पर ब्रह्म विश्वम्भर प्रभु भगवान श्री कृष्ण प्रकट हुए, जैसा कि पूर्व दिशा में पूर्ण चंद्र प्रकट हुआ। इस दिन भगवान जी का प्रादुर्भाव होने के कारण ये उत्सव मुख्यतः उपवास, जागरण एवं विशिष्ट रूप से श्री भगवान की सेवा, श्रृंगार आदि का है। दिन में उपवास और रात्रि में जागरण एवं यथा उपलब्ध उपचारों से भगवान जी का पूजन, भगवान कीर्तन इस उत्सव के प्रधान अंग हैं। श्री नाथ द्वारा और ब्रज मथुरा वृंदावन में यह उत्सव बड़े विशिष्ट ढंग से मनाया जाता है।
इस दिन समस्त भारतवर्ष के मंदिरों में विशिष्ट रूप से भगवान जी का श्रृंगार किया जाता है। कृष्ण अवतार के उपलक्ष्य में गली मोहल्लों एवं आस्तिक ग्रस्तों के घरों में भी भगवान श्री कृष्ण की लीला की झांकियाँ सजाई जाती हैं। एवं श्री कृष्ण की मूर्ति का श्रृंगार करके झूला झुलाया जाता है। स्त्री पुरुष रात्रि के 12 बजे तक उपवास रखते हैं। एवं रात के 12 बजे शंख एवं घटों के निनाद से श्री कृष्ण जन्म उत्सव मनाया जाता है। भक्तगण मंदिरों में समवेत स्वर से आरती करते हैं एवं भगवान का गुणगान करते हैं। जन्माष्टमी को पूरा दिन व्रत रखने का विधान है। इसके लिए प्रातःकाल उठ करके संकल्प करना चाहिए। इस दिन केले के खंभे, आम अथवा अशोक के पल्लव आदि से घर का द्वार सजाया जाता है। दरवाजे पर मंगल कलश एवं मूसल स्थापित करें। रात्रि में भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति अथवा शालग्राम जी को विधि पूर्वक पंचामृत से स्नान करा करके षोडशोपचार से विष्णु पूजन करना चाहिए। ओम न भक्ति वासुदेवाय इस मंत्र से पूजन करके तथा वस्त्र अलंकार आदि से सज्जित करके भगवान जी को सुंदर सजे हुए हिंडोले में प्रतिष्ठित करें। धूप, दीप और अन्न रहित नैवेद्य तथा प्रसूति के समय सेवन होने वाले सुस्वादु मिष्टान, जायकेदार नमकीन पदार्थों एवं उस समय उत्पन्न होने वाले विभिन्न प्रकार के फल, पुष्पों और नारियल, छुआरे, अनार, बिजोरे, पंजीरी, नारियल के मिष्टान तथा नाना प्रकार के मेवे का प्रसाद सजा करके श्री भगवान जी को अर्पण करें। दिन में भगवान की मूर्ति के सामने बैठ करके कीर्तन करें तथा भगवान जी का गुणगान करें और रात्रि को 12 बजे गर्भ से जन्म लेने के प्रतीक स्वरूप खीरा फोड़ करके भगवान जी का जन्म करावें एवं जन्म उत्सव मनावें। जन्म उत्सव के पश्चात कपूर आदि प्रज्वलित करके संवित स्वर से भगवान जी की आरती स्तुति करें। इसके बाद प्रसाद वितरण करें। जन्माष्टमी हमारे देश का अति विशिष्ट और सर्वप्रमुख उत्सव है।
देश के प्रत्येक अंचल में इसकी पूर्ण प्रतिष्ठा है। बहुधा लोग व्रतों में फल आहार करते हैं, किंतु अधिकांश इस व्रत को पूर्ण उपवास से मनाते हैं। जो मनुष्य जन्माष्टमी का व्रत करता है, वह विष्णु लोक को प्राप्त होता है। इसके द्वितीय दिन अर्थात नवमी को दधि कांधो या नंद महोत्सव किया जाता है। इस समय भगवान जी पर कपूर, हल्दी, दही, घी, जल, तेल तथा केसर आदि चढ़ा करके लोग परस्पर विलेपन तथा सेचन करते हैं। वाद्य यंत्रों से कीर्तन करते हैं तथा मिठाइयाँ बांटते हैं।